राजस्तान विधान सवाचुनाव में बिजेपी को पूर बहुमत मिला है लेकिन एक सवाल है जो पूरे प्रदेश की जन्ता के मन में कौन रहा है कि राजस्तान में बिजेपी की सरकार बनने के बाद आखिर होगा कौन सी अब यह रेपोर्ट देखिए राजस्तान की जन्ताने बड़ी उम्मीदों के साथ बीजेपी को सता सौपी है अब बीजेपी के सामने भी लोगों की उम्मीदों का पहाड़ है विपक्ष में रहते हुए गरीब किसान, मैला और युवाओं के मुद्दे पर हमलावर बीजेपी को ना सिर्फ उनकी समस्याओं का समाधान करना होगा बलकि लोगों को यह एसास भी कराना होगा कि कॉंग्रेस के मॉडल से कहीं बहतर बीजेपी डिलीवर करने वाली पार्टी है राजस्थान में बीजेपी ने एतिहासिक जीत हासिल की है प्रदेश में राज बदल गया सियम शोग गैलोत ने राजपाल को स्तीफा दे दिया और जल्धी बीजेपी के विधायक दल की बैठक होगी लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि विधायक दल का नेता कौन चुना जाएगा प्रदेश के सिहासन पर कौन विराजमान होगा और किसका राज तिलक होगा क्यूकि बीजेपी ने प्रदेश का चुनाओ बिना मुख्यमंत्री पत के चेहरे पर लड़ा था और बीजेपी इसे अपनी जीत का एक फैक्टर भी मान रही है और अब दिल्ली में इसको लेकर हलचल भी तेज हो गई है एक तरफ दिल्ली बीजेपी कारेले पर जश्र का माहौल है तो वही पियम मोदी, अमित शा, जेपी नड़ा इसको लेकर रणीती बनाने में भी जुटे है इन सब के बीच प्रदेश की राजनीती में कुछ नाम सबसे जादा चर्चा में है वो है अर्जुन राम मेगवाल, गजींद्र सिंग शिखावत, वसुंद्रा राजे, राजिवर्धन सिंग राठोर, ओम भिरला ये पाँच नाम अभी प्रदेश में सीम पत के लिए सबसे अधिक चर्चा में है और क्यूं है ये भी आपको बताती है इसमें एक बड़ी बात और है कि बीजेपी ने अर्जुन राम मेगवाल को किसी भी सीड से चुनाओ नहीं लड़ाया है लेकिन वो सीम पत की रेस में शामिल है वहीं गजेंद्र सिंग शिखावत की बात करें तो राजस्थान में अच्छी पकड़ है जोगपुर लोगसभा से सांसद है शिखावत चल शक्ती मंत्री है लेकिन शिखावत ने भी खुच चुनाओ नहीं लड़ा है लेकिन माना जा रहा है कि अगर बीजेपी उन्हें सीम बनाती है तो करणपुर सीट पर होने वाले चुनाओ में उन्हें उतारा जा सकता है क्योंकि करणपुर सीट पर कॉंग्रस प्रत्याश्री का निधन हो गया था और वहाँ चुनाओ नहीं हुआ है बात अगर वसुंद्रा राजे की करें तो दो बार प्रदेश की सीम रही प्रदेश की सबसे लियन नेता है पाच बार विधायक रही है बात बार लोगसवा सांसद रही है वालियर राजगराने की बेटी है वाल्पुर राजगराने की बहु है वसुंद्रा ने प्रदेश के नेताओं में सबसे अधिक 35 रह लिया और दो बड़े रोट शो की है कई बागियों की संजाइश भी की है लेकिन इस बार स्पेस जाहिर नहीं किया है बात राजवर्धन सिंग राजगराने की करें तो जैपूर ग्रामीन से सांसद है वो बड़ा सीर से जीत हांसिल की है पचास हजार से अधिक वोटों से जीते 2013 में राजुनीती में प्रवेश किया था सेश साल तक सेरा में सेवाए भी अगर कोई दलित कार्ड खेला जाता है तो मदन दिलावर और अरजुन राम मेघवाल या वर्तमान सीपी जोसी या ओम बिड़ला भी हो सकते हैं और एक और भी जो करते हैं कि किसी को भी मुख्यमंत्री बना देते हैं तो जिस तरीके से हमने गुजरात में देखा पहली बार के मुख्यमंत्री तो नोक्षम चोदरी जो सबसे कम उम्र की है 28 साल की है वो भी राजस्तान में एक नया इतियास लिख सकती है कि दलित वर्क से भी है आईली एजुकेटेड भी है और उन्होंने जाहिदा खान को जो तयव हुसेन की सियासी बागदोर को समाल रही थी उनको उनके घर में पटकनी दी है दोनों बेटों को प्रधान बनाने के बावजूद उनके घर में चुनोती दी है तो क्या पता एक नया गुल खिल जाए कि पुसकर सिंग धामी हार गये तो भी मुख्यमंत्री बना दिया था तो क्या पता नोक्षम चौधरी की भी लाटरी लग जाए लेकिन दिया कुमारी मुझे लग रहा है सब पर भारी नजर आए रज्जिवर्धन सिंग्राटोर ने कॉंग्विस के अभिशेक चौधरी को माद दी है और सीम की रेस में भी है वहीं ओम बिरला कोटा दक्षरन से तीन बार विधायक रहे दो बार के सांसद रहे बिरला अभी सत्रवी लोकसभा के अध्यक्ष है फिलाल बीजेपी में अब सीम फेस को लेकर कवायद शुरू हो चुकी है और विधायक दल की बैठक जल्द होने वाली है बीजेपी आलकमान परवेक्षक जैपूर भेजेंगे और विधायको की राए पर सीम का नाम तैह होगा जिसके बाद पारलेवेंटरी बोर्ड नाम तैह करेगा जिसका सब को इंतिज़ार है जैपूर से लेकर दिल्ली तक मंत्रणाओं का दौर जारी है हालाकि मुख्यमंत्री का नाम आमसह्मती सही तैह होगा लेकिन जिसका भी नाम तैह होगा उसे साल 2024 में लोकसभाद चुनाओ में राजस्तान फत्य करने की बड़ी गारंटी देनी होगी दूसरी दिन हंगांए के भी आसार नजर नजर आ रहे हैं लेकिन पहले दिन भी ध्यान रखना चाहिए कि 12 बजे तक सनसत की कारवाही स्थाकित कर दी गई थी क्योंकि संसद के अंदर तमाम संसद लोग वोडिंग लेकर चले आये थे जो बिलकुल ही संसद की कारवाही के विरुत था लेकिन आज भी दूसरे दिन भी हंगा में क्या सार नजर आ रहे हैं क्यूं आ रहे हैं वो आपको बता देते दरसल स्रिमूल कॉंग्रेस यानि टीमसी की संसद है मोहिया मुत्रा जिनके निसकाशन संबंधी रिपोर्ट आज लोग सभा में पेश की जाएगी और जिसको लेकर ये भरोसा जताय जा रहा है या फिर आंदेशा लगाया जा रहा है कि आज भी संसद की कारवाही सिर्फ और स सिफ हंगामे के भेठी चर्टी भी नजर आएगी महुआ मोहित्रा के मुद्दे पर सोमवार को लोग सभा में जम कर भी हंगामा हुआ था जो तज़्वीरे भी हमने आप तक पहुचाई थी विपक्ष के सांसदों ने इस मुद्दे पर चर्चा की मांग की इसके लामा ती के लिए लोकसभा और राजसभा में 15-15 घंटे और आउट किये जाएंगे और उसके बाद 15-15 घंटे जब अलोट कर दिये जाएंगे जिसमें इन तीनों मुद्दे पर होगा कॉंग्रिस संसद में सी सी बिल का भी यानि की इलेक्शन कमीशन बिल का भी विरोध कर सकती है औ और इस पर बहस के लिए 6-6 घंटे दोनों सदनों में अलोट किये गए हैं तो आपको बता दें कि ये तमाम चार ऐसे मुद्दे हैं ये चार ऐसे मुद्दे हैं जो आज लोकसभा जिन इन चार मुद्दों पर फिर से हंगामे की भेट चर सकती है अब खपरों में आगे प्रचन जीत में कई निताओं की एहम भूमिका रही है जिसमें सही रणनीती कुशन नित्यों तो और टिकटों का वित्रल भी सही तरीके से किया गया है इन सब के पीछे बिजेपी के नए चारक का हाथ था आज हम उसकी चर्चा करेंगे और अपनी इस रिपोर्ट में बता राजस्थान वे बिजेपी ने बंपर जीत दर्च की है राजस्थान को भगवा करने में कई नेताओं ने अपना पसीना बहाया है लेकिन इन सब के बीच एक चेरा ऐसा भी था जुसने परदे की पीछे से पूरी रणनीती तयार की और राजस्थान को बिजेपी की जोली म में भी कमल खिला है बिजेपी की तीन राज्यों में प्रचन जीत ऐसी ही नहीं हुई है इसके पीछे जेपी नड़ा ने मेगा प्लैन बनाया था क्योंकि राजस्थान में तो बिजेपी कई खिमों में बटी हुई थी गुणबाजी के भवर में फसी बीजेपी को एक चु क्राव लड़ने का एहम दिरने भी लिया हवन में जो सामगरी है वो जब डलती है तो मैं समस्ता हूं वो खुश्बू आती है और वो खुश्बू के नाते उन्होंने पूरे राजस्तान को मैकाया और उसका प्रिणाम है कि आज हम भारिजनता पार्टी की राजस्तान में हाँ एक बहुत जोड़दार बहुमत के सा 215 हमारी सीटे पूर्ण बहुमत से जीत करके वारिजनता पार्टी की सरकार बनी है मैं समस्ता हूं ऐसे योग्ये राश्टी अद्यक जी के नित्रत में हमको राजस्तान में जोड़दार बढ़त मिली है जहां प्रदेश अध्यक्ष तक हम सभी एक दूसरे को समान रूप स समस्ता है हमारी सीट का भी जहां सभी लोगों ने राश्टान की जनता ने मोडिय जी की गारंटी पर विस्वाड़ किया और राश्टास से बाहर किया राइस्तान के सब ब बाती जंता पार्टी बते को संग राधिवेसन के लिए मानते हुए आगे आगय अलग भी है जेपी नज़ा ने प्रुदेश बिजेपी निताओं पर जादा भरोसा करने की बजाए अपने कारिकर्टाओं पर विश्वास किया नज़ा ने कारिकर्टाओं को सकरात्मक सोच, कमल के फूल को चेहरा, मोधी सरकार के काम, भूत मैंनेजमेंट के जरिये चीत का मंत्र दिया बारतीय जंटा पालिटीक लोगततांत्रिक संग्ठन है और बारतीय जंटा पालिटी के अंदर अध्यक्स का बहुत भड़ा रोल होता है वु अध्यक्स हमारा भूत का हो या राश्ट्रे अध्यक्स हो और जब से जेपिल नड़ा जी ने भारतीय जंता पार्टी की राष्ट्य अद्धिक के रुपे कमान समाली है पूरे भारतवर्स के अंदर ही नहीं पूरे विश्व भर के अंदर भारती जंता पार्टी के सदस्ता का बहुत बड़ा आकड़ा बड़ा है और भारती जंता पार्टी का संगठन बूत इस्तर पर बहुत ये कोई एक दो महिने का चुनाव नहीं था पिछले दो तीन सालों से राष्ट्यत्प्रकारे लगातार दोरे राजस्तान के उर्धर हो रहे थे और उनका सबसे बड़ा जो जूर था वो उनका जोर था कि भारतिय जनता पालिटी का कारकरता नीचे तक रहे और बूत इस्तर पर भारतिय जनता पालिटी इस प्रकार की मजबूत हो जाए जिससे हर स्चेतर में भारतिय जनता पालिटी जीत के आए यही नहीं चुनावों में लिये गए एहम निर्णियों में भी जेपी नज्डा का महतोपूर्ण रोल रहा पाटी ने चुनावों की दोरान सांसदों को चुनावी मैदान में उतारने का एहम निर्णे हो या फिर सर्वे के आधार पर जिकट वितरन का फैसला जनता को बीजेपी के प्रती कन्वेंस करने का भी कोई मौका नहीं छोड़ा बीजेपी के राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नज्जा ने चुनाव के दोरान पांच दिन में दस सभाय कर चौदर विदान सभाक शेत्रों को कवर करते हुए दो रोडशों के साथ संगतनात्मक बैठकों पर फोकस किया नज्जा ने महुआ, सिकराई, पिपाड, ओसिया, जसलमेड, जोत्पुष चहर, सर्दारपुरा, सुर्सागर, रासमंद, धोद, पतेपूर, तातरामगड और दोसा में भी सभाकी इमें जादतर सीडों पर भी जेपी को जीत हासिल हुई, अब राजनीते के विश्रेशक भी जेपी नड़ा की रणनीते के मुरीद हो गये है भारती जन्ता पार्टी के रास्ती अर्द्यक्ष जगत प्रसाद नड़ा, चुनाब मैनेजमेंट के बहुत माहिर विक्तियों में से एक भारती जन्ता पार्टी के अगर टॉप के निताओं में बात करें, तो जेपी नड़ा साहब का इलेक्शन मैनेजमेंट अपने आप में एक अनूथा और अनोका और बहुत प्रभाबशाली है अगर हम राजिस्तान के परपेक्श में बात करें, तो राजिस्तान में जिस तरह की विजए भारती जन्ता पार्टी ने इन विधान सवा चुनावों में प्राप्र की है, उसके पीछे सबसे बड़ा चेहरा और सबसे बड़ी रणनीती जेपी नड़ा साहब की रही है जेपी नड़ा साब बूत मैनेजमेंट के लिए खास तोर पर जाने जाते हैं, पार्टी के लिए माइक्रो मैनेजमेंट में माहिर जेपी नड़ा साब की मेहनत का ही पड़ा में कि भारती जन्ता पार्टी ने इतने बड़ी विजए राजस्थान के अंदर पाप्त की है और अब बुल्टिर में वक्त हो चुका है टॉप 10 खबरों का विजेपी में सीएम के चेहरे को लेकर जैपुर से दिलिता खलचल तेज हो चुकी है सीपी जोशी आरूट सिंग ने शाह और नड़ा से मुलाकात की है सीएम की रेस में शिखावा, वसुंदार राजे, राजवर्दन सिंग राठाओ, ओम बिल्डा और बाबा बालकनाथ है वसुंदार राजे की डिनर डिप्लोमेसी 24 से जावा विधायक वसुंदार राजे से मिलने उनकी आवाज पहुचे करेश सतर विधायकों को कॉल करके बुलाया क्या था हार के कार्णों की समिशा करेगी प्रदेश का उंग्रेस साथ सुबा ग्यारा बजे होगी विधायक दलकी बैट्यक पार्टी विधायकों से रही की चुनाओ नती जोका फीड़बैक